तो गाइस, आज मैं फिर से लेके आगया हूँ, आपके लिए गर्मागरम Tech News, और आज की Tech News काफी गर्मागरम होने वाली है, तो बीना देर करते हैं, आज की वीडियो शुरू करते हैं तो गाइस, पहले ख़बर के बात करें, तो पहले ख़बर MI के तरब से, MI ने अपना MI TV 4S को चाइना में Friday को लाँच कर दिया है, बात करें स्पेसिफिकेशन की, तो इसमें आपको 65 इंच का डिस्प्ले होने वाला है, यह जो TV है, यह 65 इंच का होने वाला है, और इसमें आपक स्पाइम, नेटफ्लिक्स, बिग रॉक जैसे बाकी जो स्टीमिंग वेब साइट, स्टीमिंग एप हैं, उस पर आप वीडियो स्टीमिंग कर सकते हैं, और कंपनी ने लगे हातों, अपना MI Air Purifier 3S को भी लाँच कर दिया है, तो बात करते हैं, MI TV 4S के प्राइस की, तो कंपन 179.99 Euro रखी है, यानि कि 15,000 के करीब रखी गई है, तो आपको ये प्रोटक कैसा लगा, और ये दोनों ही प्रोटक जल्द ही इंडिया में लाँच होने वाले हैं, तो आपको ये प्रोटक कैसा लगा, हमें कमट करके बता से, तो दूसरी कवर के बात करें, तो दूसरी कवर प्रोटक के बात करें, तो इसमें आपको सिनामटन का 765G वाला 5G वाला प्रोजेसर देखने को मिलेगा, और कमपरी ने इसको दो वेरियेंट में लाँच किया है, 6GB और 8GB वेरियेंट में, कैमरा की बात करें, तो इसमें आपको 48MP, प्लस 8, प्लस 5, प्लस 2MP के क्वाड रि 29,000 के करीब लाँच किया है, मतलब 29,000 रखी गए इसकी प्राइस, और बताया जा रही कि यह फोन इंडिया में, मी A4 के नाम से लाँच होने वाला है, पर जो मी की जो A-Series है, वो 15,000 से 17,000 के अंदर में आती है, और इस फोन की प्राइस 29,000 रखी गई है, तो चाइना में इंडिया में जब यह लाँच गा, तो इससे कम प्राइस में तो आपको देखने को नहीं मिल सकता है, तो यह फोन नहीं हो सकता है, तो गाइस तीसरे कबर के बात करें, तो तीसरे कबर रेडमी की तरब से, रेडमी 9 जो कुछ दिन से काफी हलचल में थी, तो उसकी कुछ त आपको देखने को मिल रहा है, और बताया जा रहा है कि इसमें आपको Helio G80, Mediatek Helio G80 का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा, मतलब प्रोसर्ट जो होने वाला है, वो Mediatek Helio G80 होने वाला है, तो यह कंफर्म नहीं है, बट जैसे ही इसके बारे हमें और कुछ डीए निकलेगी, म मैं आपको बता दूँगा, तो गास बात करें, चोथे खबर की तो चोथे खबर, रेडमी की तरफ से है, रेडमी नोट 8 प्रो, के जो MIUI 11 का Android 10 का अपडेट है, वो रोलाउट कर दिया गया है, यहां पे रेडमी नोट 8 प्रो के एक यूजर ने ट्वीटर पे ट्वीट करक है, और जो 434 MB की जो इसकी फाइल साइज है, इसकी फाइल साइज है, वो 434 MB है, तो आप अगर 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 नोट 8 प्रो के यूजर हैं, तो आप अपने सिस्टम में जाके चेक कर सकते हैं, और अपने फोन को अपडेट करके, MIUI 11 0.2.0 का Android 10 का अपडेट है, इसको फ कर दिया गया है, और यह अपडेट, Realme X2 A.19 के नाम से है, अगर आप स्मार्टफोन अपडेट, मतलब अगर आप अपने स्मार्टफोन को अपडेट करके, यह अपडेट, Realme 10 का अपडेट है, उसे चेक कर सकते हैं, कंपनी ने इसमें काफी कुछ चेंजिस किया है, और आपको इसमें देखने को मिलेगा, लेक्स का मोड भी देखने को मिलेगा, और ने विएशन 3.0 का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा, तो अगर आप Realme X2 यूज करते हैं, तो आप इसमें अपडेट को जाके चेक कर सकते हैं, तो गाइस, यह खवर सैमसंग के तरब से, सैमसं इसमें आपको 8MP का सैमसी कामरा देखने को मिलेगा, और बैक में आपको 3MP कामरा का सटप देखने को मिल रहा है, जो की 13MP, 5MP, 2MP होने वाला है, रियर में आपको फिगरपीड सेंसर देखने को मिल रहा है, और 6.1 इंच का HD Plus डिस्पले होने वाला है, अब यह सूपर अमोल आपको परिज़ दिस्पले होगा, यह तो मुझे भी नहीं पता है, और बैटरी के बात करते हैं, आपको 4,000 अमेज की बैटरी दीके, प्लस 15W का फास्टाश सपोर्ट भी दिया गया है, और प्रोचेज़र के बात करते हैं, आपको 435 वाला प्रोचेज़र होने वाला है, जो कि काफी पुराना है वो एक्जिनोस 960 इस टाइब की प्रोचेजर यूज़ करने चाहिए इस फोन में बट पता नहीं क्यों स्ट्राइब डेगन फाइब वाला प्रोचेजर इतना पुराना प्रोचेजर जो है उसको यूज़ कर रहा है अब हो सकता है उसको कुछ अपड अब प्रोचेजर फोन की कानफॉर्म डीटेल्स और स्पेसिफिकसल्स कनफॉर्म जब आएगी तो मैं आपको बता दो तो गाई जगर आप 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 हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बैल आकन को प्रेस कर लिए ताकि हमारे चैनल के हारे ड